C D S bipin rawat के निधन पर केंद्रीय रक्षा मंत्री rajnath singh ने क्या कुछ कहा संसद भवन में, आइए सुनाते हैं।
अध्यक्ष महोदय, आज मैं बड़े दुख और भारी मन से आठ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस की दोपहर में हुई मिलिट्री हेलीकॉप्टर, जिसमें भारत के प्रथम chief of defence staff general Bipin Rawat, उनकी धर्मपत्नी एवं बारह अन्य सवार थे, की दुर्घटना के दुर्भाग्यपूर्ण समाचार से अवगत कराने के लिए आप सबके बीच खड़ा हुआ हूं। General Bipin Rawat Defence Services Staff College Wellington के स्टूडेंट ऑफिसर से इंटरैक्ट करने के लिए अपने एक शेड्यूल्ड विजिट पर थे। एयरफोर्स के M I seventeen V five helicopter ने कल ग्यारह बजकर अड़तालीस मिनट पर सुलूर एयर एयरबेस से अपनी उड़ान भरी, जिसे बारह बजकर पंद्रह मिनट पर वेलिंगटन में लैंड करना था। सुलूर एयरबेस के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग बारह बजकर आठ मिनट पर हेलीकॉप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया। बाद में Coonoor के पास जंगल में कुछ स्थानीय लोगों ने आग लगी हुई देखी। जब वे भागकर उस स्थान पर पहुंचे तो उन्होंने मिलिट्री हेलीकॉप्टर के अवशेष को आग की लपटों से घिरा हुआ देखा। स्थानीय प्रशासन से एक बचाव दल उस जगह पर पहुंच गया। उन्होंने क्रैश साइट से सर्वाइवर्स को रिकवर करने का भी प्रयास किया। उस अवशेष से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन सबको यथाशीघ्र वेलिंगटन के मिलिट्री हॉस्पिटल पहुंचाया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार उस हेलीकॉप्टर में सवार कुल चौदह लोगों में से तेरह लोगों की मृत्यु हो गई। जिन लोगों की दुर्भाग्यपूर्ण मौतें हुई उनमें चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ और उनकी धर्मपत्नी श्रीमती मधुलिका रावत, उनके रक्षा सलाहकार brigadier Lakhwinder Singh Lidder, staff officer lieutenant colonel Harjinder Singh और एयर फोर्स हेलीकॉप्टर क्रू समेत आर्म्ड फोर्सेस के अन्य नौ लोग शामिल हैं। उनके नाम हैं wing commander Prithvi Singh Chauhan, squadron leader Kuldeep Singh, junior warrant officer Rana Pratap Das, junior warrant officer Arakkal Pradeep, Harvinder Satpal Rai, Naik Gursewak Singh, Naik Jitendra Kumar, lance Naik Vivek Kumar, lance Naik B Sai Teja. सभी पार्थिव शरीर को आज शाम तक इंडियन एयरफोर्स प्लेन से दिल्ली लाया जाएगा। Group captain Varun Singh Wellington के मिलिट्री हॉस्पिटल में लाइफ सपोर्ट पर हैं और उन्हें बचाने के हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं।
अध्यक्ष महोदय, air chief marshal Shri V R Chaudhari को घटनास्थल पर दुर्घटना की सूचना प्राप्त होने पर कल ही भेज दिया गया है। उन्होंने घटनास्थल एवं वेलिंगटन हॉस्पिटल जाकर स्थिति का जायजा लिया। इस दुर्घटना के संबंध में इंडियन एयरफोर्स द्वारा एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह की अध्यक्षता में एक क्राइसिस सर्विस इंक्वायरी के भी आदेश दे दिए गए हैं। इंक्वायरी टीम के ऑफिसर्स ने कल ही वेलिंगटन पहुंचकर अपना कार्य भी प्रारंभ कर दिया है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का अंतिम संस्कार फुल मिलिट्री ऑनर्स के साथ किया जाएगा और अन्य सभी मिलिट्री पर्सनल का अंतिम संस्कार भी अप्रोप्रिएट मिलिट्री ऑनर के साथ किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, अंत में मैं देश की ओर से सभी दिवंगत लोगों को हार्दिक श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और उनके परिवारजनों के प्रति अपनी संवेदना भी व्यक्त करता हूं।